तो पिछली वीडियो में हमने बताया था आपको Google Trends के बारे में, तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Google Alerts के बारे में, Google Trends हमारी केटेगरी या इंटरेस्ट के हिसाफ से हमें email आता है, उस पर update information आती है, जिसके थुरू हम daily जो चीजे हो रही है, जो हमारे जो होता है, वो हमें एक news देता है, मतलब top of news, जो alert news है, जो मतलब एक तरह से जो बहुत ज्यादा news चल रही हो, वो तुरंत हमें एकदम हमारे email पर आ जाएगा, और हमें alert कर देगा Google, कि यह सबसे जादा searches हो रहा है, यह सबसे जादा news top trend में चल रही है, तो यहां पर हम trending news, जो trending news है, वो daily उनका notification हमारे email पर आए, जो हमें alert कर दें कि यह सब trend चल रहा है, आप इनके according वर कर सकते हैं, तो यहां पर हम अलग-अलग sources, language, region और यह चीज़े किस email पर रखना चाहते हैं, सब select कर सकते हैं, और create alert, इस पर click करेंगे, तो यह हमारा interest, तो देखें नीचे daily trend news, यह create हो चुका है, अब Google का email हमारे पास daily आये करेगा, जब भी कोई alert message या कोई alert news आएगा, उसके according, तो इस परकार हम Google trends और alert subscription कर सकते हैं,